क्योंकि रात का एक बजा हुआ है। एक्सक्लूसिव तस्वीरें आज आपको दिखाएंगे, khabar india के कैमरे से आपको दिखाएंगे कि आज अयोध्या कैसी है, रात में कैसी दिखती है। आइए चलते हैं ram mandhir की ओर। ये राममय माहौल जो बना हुआ है वो आप देखिए। नगरी हो अयोध्या सी, रघुकुल सा घराना हो, ये शायद गा-, ram के जो चिन्ह हैं वो दिखाई दे रहे हैं। आज हर दुकान पर, हर मकान पर, हर गली में, हर मोहल्ले पर, हर सड़क पर, हर जगह पर ram का कुछ ना कुछ चिन्ह दिखाई दे रहा है और वो ram की याद दिलाता है।
कि ram के मंदिर को कहाँ देखते हुए इतने सालों से जो हमने तपस्या की है उसका सामना करते हुए।
जी। ये क्या बात है, आप तो रात में भी दिन की तरह काम कर रहे हैं।
अरे हम सेवित करेंगे, हम सब चौबीस घंटे काम कर सकते हैं।
जी।
जोश आ रहा है अपने आप मजदूरों में।
अपने आप आ रहा है। ये शक्ति कहाँ से आ रही है?
हाँ हाँ, ये ram जी की शक्ति है सारी।
ये ऊर्जा, ये शक्ति कहाँ से आ रही है जो रात में भी?
भाई लोगों का जो विश्वास था, मनोबल था, वो पूरा हो रहा है। जो एक आस्था थी उसकी पूर्ति हो रही है।
हम्म।
इतने दिनों बाद लोगों ने सोच रखा था कि मंदिर बनेगा, मंदिर बनेगा, आज मंदिर बन के तैयार हो रहा है।
आप देख सकते हैं कि रात के अभी बारह बजे हुए हैं। अयोध्या में ram mandhir के उद्घाटन की किस तरह से भव्य तरीके से तैयारियां चल रही हैं, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पूरे शहर में जगह-जगह हज़ारों कर्मचारी लगे हुए हैं। और आप देख सकते हैं कि किस तरह से धनुष की आकृति में यह जो लाइट लगाई जा रही है, अ, धनुष की आकृति में लगाई जा रही है, जो कि रात में कर्मचारी, यहाँ पे मैं अगर काउंट करूँ तो, अ, जो, अ, मार्ग प्रकाश विभाग, जो नगर निगम की अयोध्या की जो जेसीबी है, जो ये मशीनरी है, उसके माध्यम से एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और ऊपर, अ, नौ दस, लगभग दस लोग ऐसे हैं जो यहाँ पर, अ, रात में, अ, लाइट को लगा रहे हैं, जो कि धनुष के आकार में है, धनुष के, अ, जैसा दिखने वाली है। आप देखिए कि किस तरह से रात में भी काम जारी है। रात के अभी बारह बज रहे हैं, मैं घड़ी में दिखा दूं आपको कि सामने बारह बज रहे हैं घड़ी में और अभी भी कार्य जारी है। khabar india की टीम आज आपको पूरी रात ये दिखाएगी रात में अयोध्या कैसी दिखती है। आप देखिए khabar india के कैमरे की निगाहों से देखिए, आप देखिए किस तरह से जो लाइटें लगाई गई हैं, जो यहाँ का, अ, चौड़ीकरण किया गया है, जो रोड का जो चौड़ीकरण किया गया है, भव्य मंदिर के उद्घाटन से पहले किस तरह से चौड़ीकरण किया गया सड़कों का, उसके बाद में जो लाइटें लगाई गई हैं उसे हम आपको दिखा रहे हैं। आज khabar india की टीम पूरे अयोध्या में भ्रमण करेगी। रात के करीब बारह बज रहे हैं, हम आपको दिखाएंगे। अभी दिखा रहे हैं हम आपको कि रात में अयोध्या कैसी दिखती है। जो गली हैं सुनसान पड़ी हुई हैं, कुछ एक देखिए गश्त करते हुए ये पुलिसकर्मी, यूपी पुलिस के भी बाइक पर, अ, पुलिसकर्मी बैठे हुए थे जो कि गश्त कर रहे हैं रात में। कुछ एक दुकानें खुली हुई हैं, जो कि एक गुटखा पान की, अ, दुकान खुली हुई है, एक ये सब्जी की दुकान रात में बारह बजे खुली हुई है। किस तरह से युद्ध स्तर पर काम जारी है कि, अ, जिस हिसाब से ram mandhir उद्घाटन की तैयारियों में पूरा नगर निगम के साथ में अलग-अलग विभाग लगे हुए हैं। अब देखिए रात में भी जेसीबी चल रही है। रोड के किनारे ये मुख्य मार्ग है, ram mandhir को जाने के लिए मुख्य मार्ग है, जहां पर मैं आपको दिखाऊंगा अभी देखिए जेसीबी से काम हो रहा है यहाँ पर रात में, देर रात्रि में, रात के बारह बजे हैं, जेसीबी से काम हो रहा है और कर्मचारी लगे हुए हैं और सामने पुलिसकर्मी भी खड़े हुए हैं। देखिए किस हिसाब से सामने पुलिसकर्मी खड़े हुए हैं। मैं चाहूँगा एक बार कैमरा पर्सन पीछे फोकस करके दिखाएं। पुलिस की गाड़ी भी दिखाई दे रही है हमें कि पुलिस की गाड़ी आ रही है पीछे से, जो कि गश्त करती हुई लगातार चल रही है। जो आज आप khabar india के कैमरे से देखिए, कैमरे की निगाहों से देखिए रात्रि में कैसी दिखती है अयोध्या, किस तरह से इस रोड का चौड़ीकरण किया गया है। यह मुख्य मार्ग है जो कि ram mandhir के लिए जाता है, जहां बड़ी-बड़ी लाइटें रात में जगमग करती हुई हैं। दूधियाई रोशनी से नहाया हुआ ये अयोध्या की सड़कें, अयोध्या के ये रास्ते, कुछ एक दुकानें आपको खुली हुई मिल जाएंगी। और ये नगर निगम के टैंक खड़े हुए हैं, पानी के टैंक खड़े हुए हैं। और सामने गश्त करती हुई सीओ की गाड़ी, क्षेत्राधिकारी की गाड़ी सामने गश्त कर रही है। आप देख सकते हैं कि हालांकि अभी कुछ लाइटें बंद हैं, लेकिन रोड पर पानी आ, का छिड़काव किया गया है ताकि धूल ना उड़े। रात्रि में रोड पर पानी का छिड़काव किया गया है। सरयू घाट के नज़दीक पहुंचने वाले हैं। सामने आपको दिखेगा शानदार चौराहा। khabar india की टीम मौजूद आज उस शहर में है जिस शहर में भव्य मंदिर के उद्घाटन से पूर्व पूरे विश्व की निगाहें जमी हुई हैं, निगाहें टिकी हुई हैं। आज हम मौजूद हैं उत्तर प्रदेश के उस अयोध्या शहर में जहां ram mandhir के उद्घाटन की तारीख नज़दीक है, लेकिन modi के कार्यक्रम से पूर्व आज हम रात को अयोध्या कैसी दिखती है वो हम दिखाएंगे। अभी रात में आप समय देखिए बारह बजे हुए हैं। मैं चाहूँगा एक बार कैमरा पर्सन दिखाएं कि बारह बज के आठ मिनट हैं और हम इस समय मौजूद हैं अयोध्या के लता मंगेशकर चौक पर। सर्दी का मौसम है, फॉग चल रहा है और कोहरा लगातार बढ़ रहा है। मेरे पीछे आप देख सकते हैं कि किस हिसाब से कोहरा लगातार बढ़ता जा रहा है। लेकिन आज khabar india के कैमरे से आपको दिखाएंगे कि अयोध्या रात में कैसी दिखती है। उससे भी इतर हम आपको दिखाना चाहेंगे कि जिस हिसाब से उसको दुल्हन की तरह सजाया जा रहा है modi के आने से पहले या फिर मंदिर के उद्घाटन से पूर्व में, आ, किस तरह से सजाने की तैयारी चल रही है कि रात में आप देखिए बारह बजे ये अलग अलग विभाग के कर्मचारी यहाँ लगे हुए हैं। इसकी सजावट में, चौराहे की सजावट में दुल्हन की तरह अयोध्या को सजाने की तैयारियों में सब जुटे हुए हैं। अब हम यहाँ से आपको लेकर के चलेंगे अयोध्या के हर उस रोड सड़क पर, गलियों में लेकर चलेंगे, आपको दिखाएंगे किस तरह से अयोध्या पूरी तरह से मुस्तैद है। और साथ में ही मैं पीछे दिखाना चाहूँगा आपको चारों तरफ एक केवल कोहरा दिखाई देगा, दूर तक कुछ नहीं दिखाई देगा, कोहरा दिखाई देगा। लेकिन पूरे शहर में हम आपको घुमाएंगे तो आप बताएंगे कि आज शहर में यानी कि अयोध्या कैसा दिखता है, रात में कैसा दिखता है। यहाँ से देखिए विजिबिलिटी आप देखिए कि यहाँ से जो जो लता मंगेशकर चौक है वो भी नहीं दिख रहा है। देखिए जो सामने कुछ जो मौजूद हैं, जो अपने अधिकारी मौजूद हैं up police के या जो up police के जो कर्मी मौजूद हैं, वो चाय के सहारे से रात गुजारने की कोशिश कर रहे हैं। मैं इधर भी दिखाना चाहूँगा, कुछ इधर भी लोग खड़े हुए हैं जो कि यहाँ पर थोड़ी सी लोगों की भीड़ है, चाय की टफरी पर और कुछ लोग अलाप का सहारा ले रहे हैं। देखिए ये लता मंगेशकर चौक रात में बिल्कुल भी, हम बिल्कुल सामने खड़े हुए हैं, ये दिखाई नहीं दे रहा है क्योंकि कोहरा लगातार बढ़ता जा रहा है, लेकिन इसके बावजूद भी यहाँ पर काम जारी है। ऐसा लग रहा है आपने देखा होगा कभी फिल्मों में जब स्वर्ग दिखाया जाता है तो उसमें फॉग जैसा दिखाया जाता है चलता हुआ, लेकिन यहाँ सब नेचुरल है, प्राकृतिक है। यहाँ पर ये जो फॉग चल रहा है, ये जो कोहरा आ रहा है, ये सब प्राकृतिक है और लेकिन ये लगातार इसकी चादर से ढका हुआ नजर आ रहा है। अब यहाँ से आपको शहर के अंदर ले चलेंगे, भव्यता दिव्यता आप देख सकते हैं किस हिसाब से दिखाई दे रही है। इधर आपको हनुमान मूर्ति लगी हुई है, वो आपको दिखाई दे जाएगी। कुछ एक वाहन आपको चलते हुए फिरते हुए दिखाई देंगे, लेकिन इस बीच में देखिए देखिए हनुमान की मूर्ति जो कि ऊपर बगल में जो कंधे पर भगवान राम बिठा रखे हैं। मैं कुछ एक दृश्य यहाँ पर दिखाना चाहूँगा। जो बस स्टैंड है, कुछ यहाँ पर ऐसे लोग हैं कि जो फुटपाथ पर अभी रात गुजार रहे हैं और जिन्होंने कंबल चादर ओढ़ा हुआ है उसके सहारे से यहाँ पर रात गुजार रहे हैं। अब हम चलते हैं आगे और आपको दिखाते हैं। हालांकि दिखाई बहुत कम देगा, लेकिन आज हम दिखाएंगे आपको अयोध्या रात्रि में कैसी दिखती है। आइए हमारे साथ। रात के करीब साढ़े बारह बज रहे हैं और यहाँ पर अयोध्या को सजाने का काम, देखिए यहाँ पर घास लगाई जा रही है। ये पार्क है, लता मंगेशकर का जो चौराहा है उससे थोड़ा सा आगे पार्क है। और रात्रि में देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, बारह लोग, तेरह चौदह, लगभग पंद्रह लोग यहाँ पर ऐसे हैं जो राम भक्त हैं, राम के काज में लगे हुए हैं। भगवान राम के मंदिर का उद्घाटन होने वाला है। तो आप बोलेंगे जय श्री राम, सब एक साथ बोलिए ना मिलकर के,
जय श्री राम। जय श्री राम।
ये रात का माहौल है, रात के साढ़े बारह बज रहे हैं, इतना जोश कैसे आ रहा है? हाँ?
rammandir के लिए।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम किशोर यादव है।
इतना जोश कैसे आ रहा है रात में? क्योंकि
राम की जोश से देख के, राम के मंदिर को कहाँ देखते हुए, इतने सालों से जो हमने तपस्या की है उसका सामना करते हुए।
जी। हम्म अब यही वजह है कि क्योंकि अक्सर मजदूर जो काम करते हैं वो शाम को जैसे पाँच बजे छह बजे घर को चले जाते हैं, लेकिन क्या बात है, आप तो रात में भी दिन की तरह काम कर रहे हैं।
अरे हम सेवेतत करेंगे, हम सब चौबीस घंटे काम कर सकते हैं।
जी,
जोश आ रहा है अपने आप मजदूरों में।
अपने आप आ रहा है। ये शक्ति कहाँ से आ रही है?
हाँ हाँ, ये राम जी की शक्ति है सारी।
हाँ, तो स्वागत के लिए तैयार है, क्योंकि पूरे
तैयार है। जय श्री राम, जय श्री राम।
कैसा लग रहा है? जय श्री राम ही इनका सब कुछ है। जी क्या नाम है, क्या कहेंगे?
नीरज भारद्वाज। जय श्री राम।
बस यही सब कुछ है।
बस सब कुछ है।
क्या बात है, रात में इतनी तल्लीनता के साथ में सब लोग काम में जुटे हुए हैं।
काम करना है, राम जी आ रहे हैं तो काम तो करना पड़ेगा ना।
राम जी आ रहे हैं, हाँ?
जी जी
राम जी खुद चल के आ रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
और और लोगों का स्वागत कैसे करने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पर लाखों लोग उस दिन आने वाले हैं।
अनगिनत लोग आने वाले हैं। आपने तो लाखों की काउंटिंग कर ली है, आप सोच नहीं सकते यहाँ कितने लोग आने वाले हैं, जिसकी परिकल्पना नहीं की जा सकती है।
जी। हम्म, लेकिन ये ऊर्जा, ये शक्ति कहाँ से आ रही है जो रात में भी?
भाई लोगों का जो विश्वास था, मनोबल था, वो पूरा हो रहा है। जो एक आस्था थी उसकी पूर्ति हो रही है।
हाँ हम्म
इतने दिनों बाद लोगों ने सोच रखा था कि मंदिर बनेगा, मंदिर बनेगा, आज मंदिर बन के तैयार हो रहा है।
हम्म
जो कल्पना की थी वो साकार हो रही है।
हम्म।
तो ऊर्जा तो ऑटोमेटिक जनरेट होगी होगी।
लेकिन कभी किसी मजदूर से काम कराना हो तो अगर एक घंटे भी काम ज़्यादा ले लिया तो उसके मन से काम नहीं करता। लेकिन यहाँ तो रात के साढ़े बारह बज रहे हैं और यहाँ पर सभी लोग ऐसे दिन की तरह काम कर रहे हैं।
सब अपने सब तल्लीनता से काम कर रहे हैं।
हम्म।
दिन में भी काम किया है, रात में भी काम कर रहे हैं और कल भी काम करेंगे। छत्तीस घंटे भी करेंगे, अड़तालीस घंटे भी करेंगे। कार्य पूरा करना है टाइम से।
मौका मिला है राम के काज का।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
देखिए ये है, यही देखिए सामने जेसीबी, एक ट्रैक्टर वाली जेसीबी है, वो भी अपने काम के लिए जा रही है। लेकिन अब यहाँ से और आगे बढ़ते हैं, यही राम का काज है। पहले किसी को कार सेवा करने का मौका मिला था तो आज काम करने का मौका मिला है राम के लिए, क्योंकि राम भक्त जो यहाँ आने वाले हैं, कार सेवक जो आने वाले हैं, उनका जो स्वागत करना है। और देखिए आगे आज तस्वीरें, एक्सक्लूसिव तस्वीरें आज आपको दिखाएंगे, khabar india के कैमरे से आपको दिखाएंगे कि आज अयोध्या कैसी है, रात में कैसी दिखती है। आइए चलते हैं राम मंदिर की ओर। आप देखिए यह मुख्य मार्ग है जो राम मंदिर की तरफ हमें ले जाता है। आप देखिए इससे पहले भी जब हम अयोध्या आए थे तो इस तरह का नज़ारा नहीं था, बहुत सकरा रास्ता था, चारों तरफ यानी कि दोनों सड़क के दोनों ओर अतिक्रमण था, दुकानों का जो एक अतिक्रमण होता है वो अतिक्रमण था। देखिए मैं दुकानें दिखाना चाहूँगा, दुकान की शटर देखिए, यह मुख्य मार्ग के दुकान के शटर देखिए, यहाँ चार शटर हैं, चारों पर देखिए कहीं त्रिपुंड बना हुआ है, कहीं तिलक का निशान लगा हुआ है, कहीं हनुमान जी का चेहरा बना हुआ है और कहीं स्वच्छता का संदेश, मेरा शहर मेरी जिम्मेदारी के साथ में मैसेज दे रहा है, संदेश दे रहा है। आगे बढ़ते हैं, ये है मेरी अयोध्या, वो गाना तो आपने सुना ही होगा, ये राममय माहौल जो बना हुआ है वो आप देखिए किस तरह से यहाँ दोनों तरफ काशी के बाद में अयोध्या में जिस हिसाब से योगी सरकार ने फोकस किया है, दोनों सड़क के दोनों ओर देखिए, एक दुकान आपको केवल ये रेस्टोरेंट है जो कि खुला हुआ दिखाई दे रहा है, बाकी सब दुकानें बंद हैं। मैं दुकानों में फिर फोकस करना चाहूँगा, शटर पर देखिए जय श्री राम लिखा हुआ है, कहीं साथिया बना हुआ है, कहीं हनुमान जी का चित्र है, तो कहीं त्रिपुंड के साथ में एक प्रतीक बनाया गया है। उधर दिखा, दिखाना चाहूँगा मैं, थोड़ा सा एक फोकस करना चाहूँगा, मैं चाहूँगा एक बार थोड़ा सा गाड़ी को रोक दिया जाए कि किस हिसाब से कहीं साथिया, कहीं सूरज, कहीं शंख, कहीं गदा, कहीं भगवा ध्वजा पताका और कहीं जय श्री राम के साथ में मंदिर का एक निशान और फिर साथिया जय श्री राम के साथ में आगे तक जो जो शटर यहाँ पर हैं, या मुख्य मार्ग है राम मंदिर के जाने के लिए, पहुंचने के लिए, मुख्य मार्ग पर जो जो भी शटर आपको दिखाई दे रहे हैं, जो जो शटर आपको दिखाई दे रहे हैं, वहां पर कुछ ना कुछ आपको दिखाई दे जाए। कुछ राम भक्त यहाँ पर खड़े हुए हैं। क्या नाम है आपका?
दिवाकर मिश्रा।
क्या कहना चाहेंगे, आज रात में भी अयोध्या चमकती दमकती दिखाई दे रही है?
भाई साहब बस तैयारी में लगे हुए हैं राम मंदिर के और भगवान हमारे आ रहे हैं मंदिर में, तो हम लोग बड़े ज़ोर शोर से उनके स्वागत में लगे हुए हैं।
जी। हम्म
जितने यात्री आ रहे हैं उनके लिए भी हम लोग यही चाहते हैं कि सबको बड़ी अच्छी सुविधा मिले।
हम्म लेकिन अब किसी दूसरे को बताएं कितना बदली है अयोध्या, कैसी बदली है अयोध्या?
सर बिल्कुल समझ लीजिए कि नीचे से ऊपर हो गई है।
हाँ,
जो नीचे दिखाई पड़ रहा था वो आज समक्ष दिखाई पड़ रहा है, बिल्कुल दिख रहा है लोगों को चमकता हुआ।
लेकिन मैसेज देखिए, जो शटर के बाहर जो प्रतीक चिन्ह जो बनाए गए हैं, क्या कहेंगे इस पर?
सर यही तो हमारी नई इस नगरी की पहचान है, छाप है हिंदुत्व तो दिखाई पड़ रहा है यहाँ पर, झलकता हुआ नजर आ रहा है, आनंद आ रहा है वैसे।
हम्म आनंद आ रहा है। नगरी हो अयोध्या सी, रघुकुल सा घराना हो, ये शायद गा, गाना आज यह दृश्य देख करके साकार साबित होता है और इसको चितार्थ करता है, क्योंकि जिस हिसाब से आज ram के जो चिन्ह हैं वो दिखाई दे रहे हैं, आज हर दुकान पर, हर मकान पर, हर गली में, हर मोहल्ले पर, हर सड़क पर, हर जगह पर ram का कुछ ना कुछ चिन्ह दिखाई दे रहा है और वो ram की याद दिलाता है। आगे बढ़ते हैं, अपनी khabar india की टीम आगे बढ़ती हुई ram मंदिर की तरफ आगे बढ़ रही है। जगह जगह modi सरकार ने अपने होर्डिंग लगाए हुए हैं, बैनर लगाए हुए हैं सरकार की योजनाओं का प्रचार प्रसार करने के लिए। मैं थोड़ा सा रोकूंगा यहाँ पर, थोड़ा सा रोकिए। देखिए सामने देखिए इस मुख्य मार्ग को कैसे सजाया जा रहा है। आप देखिए कि रात में लगभग एक बजने वाला है। मैं घड़ी में दिखाना चाहूँगा कि लगभग रात में एक बजने वाला है और यहाँ पर ये कुछ लोग हैं, मजदूर हैं जो कि काम कर रहे हैं रात के रात के समय में भी। क्या नाम है आपका?
रमेश रमेश।
जी, आप रात में एक बज रहा है, इस समय भी काम कर रहे हैं आप, क्या बात है?
अब क्या करें भैया, बहुत गरीबता है ना, इसीलिए करते हैं।
जी हाँ, तो आप ram का काज करने को मौका मिला है आपको?
हाँ। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल मिला है भैया, बिल्कुल मिला है।
हाँ? इसलिए सौभाग्य मानते हैं आप इस बात का?
हाँ बहुत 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 मानते हैं हाँ बहुत।
हाँ? कैसी हो रही है अयोध्या, इससे पहले कैसी थी?
बहुत बहुत अच्छा अब लग रहा है यहाँ पे, हमको बहुत अच्छा लगता है यहाँ पे।
हम्म लेकिन इससे पहले हमने देखते थे कि मजदूर को अगर एक घंटा भी अगर हमने ज्यादा काम करा लिया तो परेशान होता है, लेकिन यहाँ तो पूरी रात काम कर रहे हैं मजदूर।
हाँ। हाँ पूरी रात इसलिए करते हैं, दो पैसा मिल जाएगा, इसलिए हमारे बच्चे जो है थोड़ा मजबूरी थी तो।
हम्म जी, मजबूरी थी, लेकिन इधर भी कुछ लोग अब लग रहे हैं। क्या नाम है आप? कैसे स्वागत?
जय श्री राम।
हाँ?
जय श्री राम अपना देश है एकदम भगवान के लिए कर रहे हैं दिन रात मेहनत और क्या ताकि और ताकि और सुंदर बने।
हम्म भगवान के लिए देर रात मेहनत। हम्म और सुंदर बन सके।
और क्या देखिए उन्हीं के लिए तो बना रहे हैं ताकि हमारे modi जी इतना मेहनत कर रहे हैं वहाँ से आ रहे हैं योगी जी आ रहे हैं थोड़ा हम भी तो कर लें मेहनत।
वाह, एकदम। हम्म उनके लिए, उनके स्वागत में, अपने भगवान के लिए।
और क्या और क्या अपने भगवान के लिए।
देखिए कितनी खुशी है इनको। देखिए काम से मतलब नहीं है इनको, मतलब है कि हमारे इस शहर में योगी जी आ रहे हैं, modi जी आ रहे हैं, तो उनका स्वागत करना है, कैसे करना है। आइए आगे बढ़ते हैं और दिखाते हैं आपको निशान। जगह जगह छिड़काव करने के लिए, धूल को दबाने के लिए। देखिए रात में भी नगर निगम के देखिए कर्मचारी हैं जो कि झाड़ू हाथ में लेकर के घूम रहे हैं। देखिए रात में छिड़काव चल रहा है, रात में तराई का काम चल रहा है। ये नगर निगम के टैंकर खड़े हुए हैं जो कि तराई का काम कर रहे हैं। जय श्री राम टी स्टॉल, देखिए हम इनसे बात करना चाहेंगे। जय श्री राम टी स्टॉल के नाम से दुकान है और रात में देखिए झाड़ू किस तरह से लगाई जा रही है। यहाँ पर पानी का छिड़काव के साथ में पूरी सड़क को धोया जा रहा है, धुलाई चल रही है पूरी सड़क की। मैं चाहूँगा कुछ इन लोगों से बातचीत करना। हम चलते हैं, एक बार बातचीत करते हैं।
बलजीत नाम है सर।
क्या कहना चाहेंगे, इतनी रात में, रात का एक बज रहा है और आप झाड़ू कर रहे हैं उस रास्ते पर जहां से ram मंदिर पहुंचना होता है।
जी सर मगर अब क्या करें अच्छे हमें अच्छा लग रहा है सर बस।
जी अच्छा लग रहा है, कोई तकलीफ नहीं हो रही है?
जी सर। नहीं सर कोई तकलीफ़ नहीं है।
है? क्यों ऐसा क्यों?
क्योंकि हमारे राम जी आ रहे हैं बस।
राम जी आ रहे हैं।
जी।
इससे पहले कभी आपने रात में काम किया इस तरह?
नहीं सर नहीं कभी नहीं किया।
हाँ? तो कैसा मानते हैं आज जो काम का मौका मिल रहा है?
हमें बहुत अच्छा लग रहा है सर।
बहुत अच्छा लग रहा है। कुछ और लोगों से बात करना चाहूंगा। नगर निगम अयोध्या लिखा हुआ है। भैया क्या नाम है आपका?
रामराज जी।
रामराज। अरे वाह, रामराज आ गया,
हाँ आ गया।
आ गया।
हाँ हाँ।
कब आया?
बस भाई जल्दी आ गया अब।
आ गया। कैसा लग रहा है? रात के एक बजे झाड़ू लगा रहे हैं आप, और वो भी उस रास्ते पर जहां से राम के मंदिर पहुंचना होता है।
अच्छा लग रहा है काम करने नहीं कोई नहीं।
हम्म, कोई परेशानी, तकलीफ कहां से आ रही है ये ऊर्जा? कुछ और लोग हैं, देखिए रात में चाय की चुस्की का आनंद ले रहे हैं, कुछ लोग अलाप के सहारे। क्या नाम है भैया आपका?
हमारा नाम है भैया शैलेंद्र कुमार पांडे।
जी ये दुकान आप ही की है?
नहीं हमारा नहीं है। हम कहाँ भैया की भैया की हमारी।
किसकी दुकान है? अरे वाह जी, आप काम कर रहे हैं? अच्छा, आप काम कर रहे हैं, चाय पीने आए हैं।
नहीं हम चाय पीने आए हैं।
कैसा लग रहा है अयोध्या?
जी बढ़िया चला लग रहा है।
कैसा लग रहा है?
अब बहुत अच्छा लग रहा है।
हम्म, बदल रहा है।
बहुत सुंदर लग रहा है। बदल रहा है। राम राज के भगवान के कृष्ण राम जी के लक्ष्मण जी के कृष्ण जी के।
हम्म,
वही राम है वही लक्ष्मण है वही भरत है वही शत्रुघ्न है।
तो मेहमान आने वाले हैं उद्घाटन में, कैसे स्वागत करेंगे?
बहुत अच्छा लगेगा।
अच्छा लगेगा।
बहुत अच्छा लगेगा।
क्या नाम है?
अब यहाँ अयोध्या में रह रहे हैं तो भगवान का राम जी हैं तो उन्हीं के नाम से होना अच्छा रहेगा।
कैसा लग रहा है?
अच्छा है सब।
कितने साल से आप अयोध्या में हैं?
हमारा जन्म यहीं हुआ है।
तो कैसे बदलते हुए देख रहे हैं अयोध्या को?
जब आदमी के अंदर भावना जागी है तभी राम राज आया है।
हम्म जी,
ऐसे थोड़े आ जाएगा। जब जब अंदर से पावर बनाएंगे कि हमको ऐसा बनना है, ऐसा करना है, तभी कार्य हो पाता है।
कैसे आएगा? इस रोड को चौड़ाया गया है क्योंकि मुख्य मार्ग है राम मंदिर तक जाने के लिए, क्या कहेंगे?
जी। अब चौड़ा तो है, फिलहाल सब कुछ सही है।
हम्म, अच्छा किया गया चौड़ा करके।
अब अच्छा इसलिए जैसे भीड़ आने वाली है, उसके लिए ये रहेगा कि यात्रियों को सुविधा रहेगी, दिक्कत नहीं होगी, इसलिए चौड़ा किया गया है।
हम्म हम्म जी, तो कैसे स्वागत करने वाले हैं? मेहमान आने वाले हैं, योगी modi आने वाले हैं।
अरे फूलों से स्वागत होगा और क्या, राम जी के तरीके
हाँ, राम जी के तरीके से।
और क्या।
इससे पहले कभी इतनी लेट में दुकान खोलते थे आप?
नहीं,
अब क्यों खोल रहे हैं?
अब इसलिए खोल रहे हैं, भीड़ देखकर खोल रहे हैं।